हेलो, हाई प्रेंट्स मैं आपका दोस्तुर एंदरत हमर। और आज एक और हम नई रिडियो ले करके आये हैं आपके लिए, जिसमें हम बात करेंगे रेडियेटर के बारे में, जो हमारे इंजेनों में जो रेडियेटर जो यूज होता है, उसके बारे में बताने कि वह क्या काम करता है वह क्यों लगाया जाता है और कहांगों से किस किस तरीके से क्या सब्सक्राइब करें जिससे कि मेरी हर वी डियो आप पहुंच सकें तो देखें हम अपनी वीडियो सबस्क्राइब दोस्तु यह हमारा काल जो कि अपना इंजन है कि हमारे इंजन लगा हुआ है और यह क्या है यह क्या काम उता यह एक हमारा जो इंजन का एक बहुत ही और महत्य पूर्ण हिस्सा है जो कि ये हमारे इञ्जन को ठंडा रखने का काम करता । थिक है कि हमारा जब इ्झन रन करता है इसमें काफी टैम्प्रेचर बन जाता है उसको टैम्प्रेचर को नॉर्मल रखने लिए यह जो रेडियेटर रहोता है। अब किस तरीके से यह काम करता देखे, इसमें क्या-क्या चीज लगी हुई है, सब चीज के बारे में मैं बताता हूँ, यह के बात करके, अभी मैं इधर की साइड हूँ, तो फिर उधर की साइड भी जाओंगा, तो उसमें दिखाओंगा कि किस-किस तरीके से क्या-क्या रेडियेटर का यह cooling system है ठीक है यह हमारे engine के लिए cooling system है ठीक है तो यह radiator है अब radiator के बारे में अभी मैं बताता हूं दूसरी साइड चलके समझाता हूं क्योंकि उधरी supply आई हुई है input कौन सी है output कौन सी है ठीक है और जो हमारा जो अंदर में दिखा हूँ आई है को ट्यूग क्या होती है ठीक है तो यह चीज बताने वाला हूं तो दूसरी साइड सलता हूं मैं हाँ दूसरी साइड आगे हूं ठीक है तो radiator की सबसे पहले हम uy इसे आगे चलते हैं इनपूट और आउटपूट की जो टीक है। और सबहने कि दीके कोस्टो है। सराओं, मैं बताओं जो हमारा जो यह वाला जो इंजन है जो इंजन है ठीक है इंजन में हमारी जो सप्लाई गई हुए एक नीचे से गई हुए एक उपर से गई हुए ठीक है फिर बीच में यह हमारा जो है थर्मो इस्टेड वाल दे दिया है जो कि हमारी जो बिलोक तक जो सप्लाई आने और जाने का काम करता है, ठीक है, यानि कि एक सपलाई यहां पे गई है, और एक सपलाई ऊपर से होकर के, यहां पा आई है, थर्मोस्टेड वाल तक, ठीक है, तो फिलोक पारे त्टे थे, तो यह देखेंगे दोस्तों, यह जो ने खना। है इससे कि हमारा जो इंजन का यो टेम्प्रेचर है वो न Do Gr. बना रहा है ठीक है तो देख है आब पे इन्पूट और आउटपुट की जो सप्लाई है या झायि कि जो अगर हमारा इंजन है और इंजन की हम इन्पूट और output की जो supply की बात करी जाए तो देखिए जो हमारे जो engine में जो जाने वाला जो coolant है तो वो नीचे की तरफ से जाता है ठीक है नीचे की तरफ से जब यह जो supply आई है यह नीचे की तरफ से आई हुई है जो कि हमारे जो hose pipe बोला जाता है इनको होज पाइप से यह कनेक्ट है ठीक है यानि कि जो यह रेडिएटर के हिस्सें से चो नीचे की यह सपलाई यह वाली जो है इन्पूट है ठीक है तो देखें दोस्तों जो इंजिन जा रही है इन्जिन की जो वो इन्पूट है तो एहां से यह गई है यह woater board है तो इस वाली supply में को होकर के block में से और फिर ये उपर की तरफ से होकर के यहां पायाती है अब यह क्या चीज है यह जो बाइपास जो नली लगी हुई है बाइपास यानि कि बाइपास क्या है जो एक हमारा जो thermostate wall रहता है thermostate wall जब तक हमारा open नहीं होगा तब तक हमारा इसी के उससे ही हमारा जो coolant है यह इधर की तरफ से हमारा bypass की तरफ से चलता रहेगा ठीक है यानि कि flow होता रहेगा लेकिन जब हमारा जो thermostate wall लगा हुआ है जिस temperature पे यह open होता है यानि कि इसके जो value है यह अलग अलग रहती है एक से 10 temperature फिर एक से 20 temperature एक से 30 temperature एक से 40 temperature जो भी हमारे इस इंजन में जिस temperature का लगा हुआ होगा मेरे ख्यालता 40-45 degree temperature पर आने पर ही आने के बाद यह open होता होगा तब ही इसको यह चलता होगा ठीक है इसको उपन होने के बाद में जभी radiator की supply में उपर की तरफ से जाता होगा ठीक है तो यह input और output यह input नीचे से क्यों है और output इसके लिए क्यों है क्योंकि हमारा जो coolant जब हमारा आएगा तो इसमें से होकर कर के जाएगा water body में से होकर के उपर की तरफ से जाएगा तो जो हमा यह प्रेक्षितल में चलक 652 आपनी, इस इसाने क्या बहना है, तो फेन के ईपनुट में यहाँ आपनाम पहले कि आता है, यहाँ पलीन में खांग, मुस्पट में पर इसे अंदर के छर्ञेक्ष लेन करके प्रूलच कल देके कि जो अपनी जो को ट्यूब लगी रहती है यह हीट होती है यानि कि जिसी तरीके से टेंपरेचर बढ़ता जाता है उसी तरीके से हीट होती है फिर इनी को जो फैन अपने जो फैन लगा हुआ है जब इस पर एयर देता है जब इसको टेंपरेचर को कम करने का काम करता है फैन यूस किया घ्या तो यानी कि कूलिंग शिस्टम में इस तरीके से बनाया गया है पूरी तरीके से जिस्से कि हमारा ट Henri एंग से जो है हमारा कम से कम बना रहे है जिस से कि हमारे एंजन में कोई प्रोलम न आ जा chilli तो देखें उस अब बाइदवाद में तो खराब होने के बाद में क्या होता है टेंपरेचर काफी बढ़ता चला जाता है बढ़ने के बाद में हमारा कोलेंट जो है वह जलने लगता यानि कि खतम होने लगता दीरे दीरे तो यह थर्मो इस्टेट जब हमारे इंजन में प्रोलम होगी और उस कंडिशन में हमारा इंजन सीज भी हो सकता है ठीक है तो यह टाइमली इसको चैक भी करते रहना चाहिए लेकिन जब यह खराब होगा तो वह दो-तिन कारणों से होगा गर यह हमारा कुलेंट कम हो जायेगा या कुलेंट टाइम से और शेंज नहीं होगा ठीक है तो इस पर जंग आ जाया जिस तरीके से हमारा हो जायेगा जिससे कि हमारा इंजन भी अवयिट हो जाता है और हमारा engine seize होने की कगार पर आ जाता है ठीक है न दोस्तों तो देखें इसी तरीके से मैंने बता दिया inlet कौन सा है, outlet कौन सा है, कैसे block में जाता है किस तरीके से आता है, किस direction चाहिए हमारा coolant जो है flow करता है ठीक है न दोस्तों और fan का क्या काम है फैन भी जो भी हमारा cooling system बनाया गया है ये सब को मिला करके एक temperature नोर्मल बनाये रखने के लिए ये cooling system engine के लिए तैयार किया गया है तो देखें दोस्तों अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को subscribe करें मेरी वीडियो को like जरूर करें ठीक है न दोस्तों तो आगे भी मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा ओके फ्रेंड्स